नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। Live Nation7 में आपका स्वागत है। मैं Shadab Mallick. जिस तरह से ये नया 1218 पीटी का रिज़ल्ट आया है BSSC का, उससे लोगों में जो अभ्यर्थी पहले से इंतज़ार में हैं Counselling के डेट के लिए, उनमें एक तरह का आक्रोश है। ऐसे में एक सुझाव है जो हमें बात समझ में आ रही है, जो ऐसा लग रहा है कि अगर आयोग ऐसा करे तो ये प्रक्रिया थोड़ी आसान हो सकती है। इस प्रक्रिया को कंटिन्यू वैसे अभ्यर्थियों के साथ किया जा सकता है जो पहले से Counselling का इंतज़ार कर रहे हैं, उनकी Counselling कराई जा सकती है। आखिर कैसे कराई जा सकती है, हम बताते हैं। जिस तरह से 1218 नए लड़कों का अभी रिज़ल्ट आया है, आयोग ने जारी किया है पीटी का रिज़ल्ट, इनका मेंस का फॉर्म भराएगा, मेंस की ये परीक्षा देंगे। उसके बाद जो पहले से Counselling के लिए इंतज़ार कर रहे हैं जो अभ्यर्थी, उनके साथ इन सब की Counselling कराई जाएगी। मगर मुझे ऐसा लगता है, हमें ऐसा लगता है कि अगर Counselling के लिए दो प्रक्रिया कर दी जाए, मतलब कहने का कि जो 1218 अभ्यर्थी हैं जिनका रिज़ल्ट अभी आया है और जो पहले से करीब 50,000 स्टूडेंट ऐसे हैं जो पहले से इंतज़ार कर रहे हैं कि उनके Counselling का डेट अनाउंस होगा, जो मेंस का रिज़ल्ट जिनका आया हुआ है, तो ऐसे में चुनाव ऐसे किया जा सकता है कि अभ्यर्थी, क्योंकि BSSC की ये गलती है, BSSC ने ये माना है कि BSSC से ये गलती हुई है कि जो आरक्षण का लाभ जिन अभ्यर्थियों को मिलना चाहिए था उन्हें नहीं मिला है, जिसकी वजह से उनका पीटी का रिज़ल्ट फिर से जारी किया गया है 1218 का। तो आखिर आयोग की इस गलती को अभ्यर्थी क्यों भुगतेंगे? तो जाहिर है अब आयोग से ये गलती हुई है तो आयोग को मेहनत अपने आप पे बढ़ानी होगी। मेहनत ऐसे बढ़ाए कि आयोग दोनों की Counselling अलग अलग कर सकता है। एक जो प्रक्रिया अभी चल रही है, मतलब जो जिन अभ्यर्थियों का रिज़ल्ट आया हुआ है, जिन अभ्यर्थियों का मेंस का रिज़ल्ट आया हुआ है, जो लोग Counselling के लिए इंतज़ार कर रहे हैं, करीब 50,000 जो अभ्यर्थी हैं, क्योंकि तो टोटल जो वैकेंसी है वो 13,120 वैकेंसी 2014 में ही आई थी इंटर स्तरीय। और इसे इस तरह से बांटा जा सकता है, जो हमारा एक सुझाव है, जो हम सुझाने की कोशिश कर रहे हैं कि आयोग चाहे तो ऐसे करके अभ्यर्थियों की परेशानी को भी हल कर सकता है और जो गलती आयोग ने की है उसका भी सॉल्यूशन निकल सकता है। क्योंकि जब 1218 का रिज़ल्ट आया है तो एक तरह से माना जाता है कि जितना आपने रिज़ल्ट दिया है उसका 1/4 हिस्से की वैकेंसी होती है, मतलब 4 में से एक बच्चे को आप चुनते हैं। तो ऐसे में जब 1218 का रिज़ल्ट आपने दिया है तो लगभग 305 वैकेंसी के आसपास मानी जा सकती है कि 305 वैकेंसी के लिए आप इन 1218 का रिज़ल्ट जारी कर सकते हैं। मतलब आप इनके लिए अगर चाहें तो 1/4 के हिसाब से आप वैकेंसी को होल्ड कर दें, उस 13,120 में से उतनी वैकेंसी को कम करके बाकी के लिए जो अभ्यर्थी पहले से पास कर चुके हैं उनकी Counselling उस वैकेंसी मतलब 13,120 में से माइनस कर दिया जाए अगर 300 के करीब सीट को, तो जो बाकी बची 1270 के आसपास जो सीट है उस पर जो 13,120 में से आप 300 के करीब सीट घटा दें और जो बची सीट है उस पर Counselling करा दिया जाए इन अभ्यर्थियों का जो पहले से मेंस का रिजल्ट जिनका आ चुका है, जो Counselling का इंतज़ार कर रहे हैं। और बाकी जो 300 सीट आप उसमें से घटाते हैं, करीब 300 सीट, उसके लिए ये अभ्यर्थी जो इनकी पीटी का जो रिज़ल्ट आया है, जिनको मेंस देना है और फिर इंटरव्यू देना है, तो इनके लिए फिर उस सीट के हिसाब से ये Counselling अलग अलग की जा सकती है। तो ये एक सुझाव है, ये एक प्रक्रिया की जा सकती है। हाँ, इतना ज़रूर है कि इससे BSSC को थोड़ा लोड पड़ेगा, तो BSSC की गलती है, BSSC को ये बर्दाश्त करना होगा। ये अभ्यर्थी फिर क्यों बर्दाश्त करे, ये तो ऑलरेडी लगभग 7.5 साल से बर्दाश्त ही करते चले आ रहे हैं। इन पर जो इनका सॉल्यूशन अभी तक निकला नहीं है, ऐसे में एक नया प्रॉब्लम सामने आ गया है और ये प्रक्रिया और लंबी हो गई। तो इस प्रक्रिया को और लंबी ना करके अगर आयोग इस तरह से कुछ करे ताकि Counselling दोनों का हो जाए और ये अभ्यर्थी जिनका रिज़ल्ट बाद में आया है इनकी भी Counselling हो सके और जो पहले से जो अभ्यर्थी 50,000 के करीब अभ्यर्थी हैं उनकी भी Counselling हो सके। तो ये एक सुझाव है, इस प्रक्रिया के तहत दोनों काम को किया जा सकता है और इसमें और ज़्यादा जो डिले होने की संभावना है वो होने का इम्कान होने का चांस कम हो सकता है। तो बहरहाल ये एक सुझाव है जिस पर गौर किया जा सकता है। तो इस तरह की खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा वीडियो। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर आप फेसबुक के जरिए देख रहे हैं तो पेज लाइक करना ना भूलें।